हेलो दोस्तों, लव गुरु के इस एपिसोड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। हाजिर हूँ मैं फिर कुछ नए सवालों के साथ। तो आइए शुरू करें आज का प्रोग्राम। दोस्तों, कैसे हैं सब लोग? क्योंकि इस कोरोना महामारी से पूरा देश जूझ रहा है और सबकी फ़िक्र रहती है कैसे हमारा देश बचेगा। लेकिन इस लॉकडाउन में भी लोगों के काम हो रहे हैं, प्यार मोहब्बत भी चल रहा है, सब कुछ हो रहा है। कुछ ज़िंदगी थम सी गई है। घर में पड़े पड़े लोग बोर हो गए हैं, कुछ लोगों के काम बढ़ गए हैं, कुछ लोगों को एंजॉय हो रहा है। तो हम आज के सवाल की तरफ चलते हैं। आज का पहला सवाल है रहबर का। कहते हैं, लव गुरु जी, इस लॉकडाउन ने तो अब बोर ही कर दिया है। कितना सोएं, कितना लेटें, कितना खाएं, बस यही काम तो है। और फिर बातें करनी अपने प्यार से। बातें भी अब कर कर के थक गए, कहाँ से इतनी बातें नई नई निकालें। प्यार के वादे कस्में कितने करें। इस लॉकडाउन में प्यार में भी अड़चन आ गई है। थोड़ी देर फ़ोन ना उठे तो मुश्किल, कहीं और लग गए होगे, कहीं और बातें चल रही होंगी। मेरी महबूबा भी ऐसा ही बोल रही है। उसका कहना है कि तुम सिर्फ घर में पड़े रहते हो और फ़ोन पे लगे रहते हो, जबकि मैं हमेशा उसका फ़ोन तुरंत उठाता हूँ। अब घर में हैं, लेटे हैं, जो फुर्सत पहले फुर्सत नहीं हुआ करती थी, परिवार वालों से रिश्तेदारों से बातें नहीं करते थे, अब थोड़ा मौका मिला है, उनसे भी थोड़ी बहुत फ़ोन पे बातें हो जाती हैं। और जब फ़ोन पे बातें होती हैं उसी बीच मेरे प्यार का भी फ़ोन आ जाता है और फिर हो जाती है लड़ाई, फिर मनाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आप ही बताइए कि मैं इस लड़ाई को कैसे जल्दी से ख़त्म कर सकता हूँ। हम्म, क्या बात है रहबर जी, प्यार मोहब्बत इश्क और साथ में परिवार रिश्तेदार ज़रूरी है सब कुछ। तो आप अपने महबूबा को जल्दी से मनाना चाहते हैं, कोई बात नहीं, बस इतना कीजिए। आप अगर किसी से बात करने वाले हैं, किसी को फ़ोन करने वाले हैं, तो छोटा सा एक मैसेज डाल दीजिए कि मैं अभी इतनी देर थोड़ी देर कहीं बात कर रहा हूँ, अगर फ़ोन करना हो तो मैं थोड़ी देर में मैं करूँगा। अगर उस बीच में उसका फ़ोन आ जाता है तो कोई बात नहीं, आप जहाँ बात कर रहे हैं वहीं बात करिए, बाद में उसे समझा दीजिए कि देखो प्यार तुमसे है, तुमसे ही रहेगा, कहीं और मैं कुछ नहीं करने वाला, बस फ्री हूँ, बोर हो गया हूँ घर में लेटे लेटे बैठे बैठे। और फिर जो लोगों की शिकायतें हुआ करती थी कि हम बात नहीं करते हैं, टाइम नहीं देते हैं, तो थोड़ा थोड़ा ज़रूरी है कि उन रिश्तेदारों को भी याद कर लूँ, उनसे भी बात कर लूँ। बस यही कर रहा हूँ। और समझाइए उन्हें, उनको विश्वास दिलाइए कि आप ऐसा कुछ भी नहीं करते, ना कुछ करोगे, आप सिर्फ उनसे प्यार करते हो। और आजकल हर फ़ोन में सुविधा होती है रिकॉर्डिंग की, आप उनको रिकॉर्डिंग भेज सकते हैं। मैं ये नहीं कह रही कि आपको सफाई देने की ज़रूरत है, लेकिन अगर कहीं पे ऐसी समस्या पैदा हो रही है तो थोड़े दिन के लिए ये काम करने में बुराई भी नहीं है। तो आपका प्यार आपके साथ रहेगा और आप खुश रहेंगे और सबका ध्यान रखना ये अच्छी बात है। तो दोस्तों आज बस इतना ही। अगर आपके मन में भी है कोई सवाल लव से जुड़ा, रिश्ते से जुड़ा, तो हमें लिख भेजें Khabar Lahariya at the rate Gmail dot com. हमारा व्हाट्सअप नंबर है अट्ठानवे इक्कीस अड़तीस उनतीस निन्यानवे। मिलते हैं फिर अगले हफ्ते फिर कुछ नए सवालों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।